हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक Paytm यूज़र हैं, Paytm एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं, तो Paytm के अंदर एक बहुत बड़ा अपडेट हुआ है। उसमें एक बहुत ही बड़ा फीचर ऐड हुआ है जिसका नाम है upi lite। जैसे आप किसी शॉप पे जाते हैं, कुछ शॉपिंग करने जाते हैं, कुछ खाने पीने जाते हैं और वहाँ पे आप अपने Paytm की जो एप्लीकेशन है उससे पेमेंट करते हैं। आप पेमेंट कैसे करते हैं? आप उसका क्यूआर कोड स्कैन करते हैं और उसके बाद आप अपनी यूपीआई पिन डालते हैं और उसकी पेमेंट करते हैं। ऐसे आप जहां भी जाते हैं वहां पे आपको बार-बार यूपीआई पिन डालनी पड़ती है, या फिर कई जगह पर Paytm वैलेट से आप पेमेंट कर देते हैं। अगर वो क्यूआर कोड Paytm वैलेट का है तो आप उसे स्कैन करके डायरेक्ट Paytm वैलेट से पेमेंट कर देते हैं और वहाँ पे आपको यूपीआई पिन डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ठीक उसी तरीके से upi lite भी है। जैसे आपका Paytm वॉलेट है वैसे ही upi lite है। इसमें आप बिना पिन के पेमेंट कर सकते हैं। दो सौ रुपये तक की इसमें लिमिट है कि दो सौ रुपये तक आप upi lite से पेमेंट कर सकते हैं और आपको कोई भी यूपीआई जो पिन है वो डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि आप इससे किसी भी क्यूआर कोड को स्कैन करके आप डायरेक्ट पेमेंट कर सकते हैं, चाहे गूगल पे का क्यूआर कोड हो, अमेज़ोन पे हो, फ़ोन पे हो, किसी का भी क्यूआर कोड हो। इसमें डिफरेंस ये है कि जो Paytm वैलेट होता है उसमें जहाँ पे आपको जिस शॉप पे या जहाँ पे भी आप जा रहे हैं वहाँ पे अगर Paytm वैलेट का क्यूआर कोड है तो ही आप Paytm वैलेट से पेमेंट कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपको वही यूपीआई पिन वाला सिस्टम जो है पिन डाल के ही पेमेंट करनी पड़ती है। लेकिन upi lite में ऐसा नहीं है। आप किसी भी क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे, अगर दो सौ रुपये तक का अमाउंट होगा, दो सौ रुपये तक इसकी लिमिट है, दो सौ रुपये के अंडर में अगर अमाउंट होगा तो आप उसे डायरेक्ट पे कर सकते हैं, उसमें आपको यूपीआई पिन डालने की ज़रूरत नहीं है। तो इस upi lite को कैसे सेटअप करना है, कैसे इसको एक्टिवेट करना है, कैसे यूज़ करना है, ये सारा मैं आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे हमें पहले प्ले स्टोर के अंदर जाना होगा। प्ले स्टोर पे जाके हमें यहाँ पे एप्लीकेशन लिखनी है Paytm। Paytm हम जैसे ही लिखेंगे तो यहाँ पे हमें हमारे सामने Paytm की एप्लीकेशन आ जाएगी और हमें उसे अपडेट कर लेना है। मैंने इसे अपडेट किया हुआ है। उसके बाद मैं यहाँ पे ही ओपन पे क्लिक कर देता हूँ। आपको सबसे पहले इसे अपडेट करना होगा एप्लीकेशन को, उसके बाद ही आपको upi lite वाला फीचर देखने को मिलेगा। उसके बाद मेरे सामने ये फ़ोन की जो मेरी Paytm एप्लीकेशन है वो मेरे सामने यहाँ पे ओपन हो जाती है और आप देख सकते हैं मैंने ज़रा सा स्क्रॉल डाउन किया तो यहाँ पे मुझे ये upi lite वाला ऑप्शन देखने को मिल गया है। अगर आपको यहाँ पे ना मिले तो आप ऊपर टॉप राइट में जो सर्च का ऑप्शन दिया हुआ है आप इस पर क्लिक करेंगे। तो मैंने सर्च वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक किया और यहाँ पे आप लिख सकते हैं यूपीआई। यहाँ पे मैं लिख के दिखाता हूँ आपको, ठीक है, यहीं से सर्च करके तो यहाँ पे आप लिखेंगे यूपीआई लाइट। मैंने upi lite यहाँ पे लिखा और सर्च किया तो यहाँ पे मेरे सामने कुछ ही टाइम में अब वो एप्लीकेशन आ जाएगी। यहाँ पे सर्च हो रहा है, थोड़ा नेट स्लो चल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सेटअप upi lite आ गया यहाँ पे। तो हम यहीं से क्लिक कर देंगे इसके ऊपर। तो मैं इस पर क्लिक कर दे तो इस पर क्लिक करते ही हमारे सामने ये स्क्रीन ओपन हो जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ है lightning fast UPI payments that never fail, मतलब फास्ट पेमेंट होंगी इससे आपकी। दूसरा लिखा हुआ है UPI lite is a secure on device balance on your Paytm application, मतलब ये एक सिक्योर है, ठीक है, आपका सिक्योर रहेगा ये। और तीसरे नंबर पे यहाँ पे लिखा हुआ है UPI lite balance can be transfer back without any charges, कोई चार्जेस नहीं लगेंगे आपके। और यहाँ पे आप दो सौ रुपये तक पे कर सकते हैं बिना किसी यूपीआई पिन को डाले। और नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है select a bank account, it will be use to add money to your UPI lite balance, मतलब इसमें से आपको बैंक सेलेक्ट करना है कि कौन सा इसको सपोर्ट कर रहा है या नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा एक Paytm पेमेंट बैंक ऐड है इसमें और दूसरा येस बैंक ऐड है, ठीक है, जो सपोर्ट नहीं कर रहा है अभी, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपका भी सपोर्ट नहीं कर रहा है तो आप क्या करेंगे, कोई नया बैंक यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। Add a new bank account पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पे सारे बैंक आ गए। अगर यहाँ पे आपका कोई बैंक नहीं आ रहा तो यहाँ पे आप नाम डाल के सर्च कर सकते हैं और उसे यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बैक आ जाएंगे। मैं यहाँ पे आपको बैक करके दिखाता हूँ। बैक वापस इसी पेज पे आ गए। तो मेरा यहाँ पे Paytm पेमेंट बैंक यहाँ पे ऐड है और यहाँ मेरे इसमें पैसे भी हैं, तो मैं इसी से ऐड कर सकता हूँ मनी। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है, तो नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। उसके बाद आपके सामने आप देख सकते हैं ये आ गया। यहाँ पे enter amount, transfer money to UPI lite balance, you can transfer it back to your bank account any time you want. Enter amount ये पूछ रहा है कितना अमाउंट आपको डालना है, तो मैं आपको यहाँ पे दो सौ रुपये ही करके दिखा देता हूँ। दो सौ रुपये तक हम इसमें फ्री में इसमें पेमेंट कर सकते हैं बिना किसी यूपीआई पिन के। तो मैंने ये किया। उसके बाद यहाँ पे नीचे आ रहा है adding from Paytm payment bank, या फिर जो आपने ऐड किया होगा वो बैंक यहाँ पे आपको शो हो जाएगा, आपको वो सिलेक्ट कर लेना है। तो मेरा ये सिलेक्ट है जो मैंने पहले ही कर लिया था। तो यहाँ पे add money to UPI lite करेंगे, इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपसे एक बार ये अपनी पिन मांगेगा, ठीक है, क्योंकि आप इसमें ऐड कर रहे हैं पैसे इसलिए। तो यहाँ पे मैं पिन डाल देता हूँ जल्दी से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पिन डालते ही मेरे जो दो सौ रुपये हैं वो upi lite के अंदर ऐड हो गए हैं, ठीक है। यहाँ पे अब हम होम पे आ जाएंगे। मैं आपको होम पे आके यहाँ पे नीचे दिख रहा है होम, होम पे क्लिक कर देंगे तो हमारी होम स्क्रीन आ गई है ये, ठीक है। यहाँ पे हमारे upi lite के अंदर पैसे ऐड हो गए हैं। मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि ये किस तरीके से, जैसे Paytm wallet जब आप पेमेंट करते तो Paytm wallet का ऑप्शन आपको नीचे दिखाई देता था, वैसे ही अब आपको upi lite का भी ऑप्शन दिखाई देगा। वो कैसे दिखाई देगा मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ यूपीआई मनी ट्रांसफ़र लिखा हुआ है, जहाँ यहाँ पे टू यूपीआई ऐप्स लिखा हुआ है। मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ से मैं कोई भी एक जो यूपीआई आईडी है वो यहाँ पे आपको डाल के दिखा देता हूँ एक बार, ठीक है। तो यहाँ पे मैं यूपीआई आईडी लिखूँगा, इस वाले पे क्लिक करूँगा, यूपीआई आईडी वाले पे। उसके बाद मैं यहाँ पे कोई भी यूपीआई आईडी डाल के आपको दिखा देता हूँ कि ये किस तरीके से वर्क करेगा। तो मैंने यहाँ पे एक यूपीआई आईडी डाल के सर्च किया और यहाँ पे जैसे मैं पे करने जाऊँगा तो पे पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे अब आप देखेंगे यहाँ पे यहाँ पे नीचे लिखा आ रहा है फ्रॉम upi lite, यहाँ पे क्लिक करेंगे साइड वाले पे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अब upi lite का अवेलेबल बैलेंस दिखा रहा है। तो यहाँ पे जैसे ही अब आपको Paytm wallet दिखाया जाता था, यहाँ पे Paytm wallet दिखता था, वैसे अब आपको यहाँ पे upi lite दिखाई देगा। आप देख सकते हैं यहाँ Paytm wallet इसलिए नहीं दिख रहा क्योंकि Paytm wallet जब दिखाई देगा जब आपका Paytm wallet वाला क्यूआर कोड होगा। लेकिन मैंने आपको बताया कि upi lite से आप किसी का भी क्यूआर कोड, कोई भी यूपीआई आईडी, उससे डायरेक्ट पेमेंट कर सकते हैं दो सौ रुपये तक की, इसलिए आपको ये यहाँ पे शो हो रहा है। तो, तो इस तरीके से upi lite का जैसे कैसे सेटअप है, क्या यूज़ करना है, सारा मैंने आपको प्रोसेस इसमें बता दिया है। उम्मीद करता हूँ आपको सब समझ में आ गया होगा।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी और आपने सीख लिया होगा कि आप अपने Paytm में upi Lite वाले फीचर को कैसे इनेबल कर सकते हैं, कैसे उसे सेटअप कर सकते हैं, एक्टिवेट कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। मैंने सब कुछ आपको इस वीडियो में बता दिया है। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.